है आप सबका। और मुझे, मैं रास्ते में आ रहा था तो एक शेर बड़ा बढ़िया याद दि-, मुझे दिखाई पड़ रहा था, तो मैंने सोचा आपको भी शेयर करूंगा। बड़ा बढ़िया शेर है ये, कपलेट्स बोलते हैं इंग्लिश में। ये सब आपको मोटिवेट करता है और कुछ नहीं। कोई चिराग जलाता नहीं सलीके से। देखिए आपके एग्जाम से कितना बढ़िया ये शेर को रिलेट कर रहा है कि कोई चिराग जलाता नहीं सलीके से, मगर सभी को शिकायत होती है हवा से। कितना बढ़िया कोटेशन शायरी और कपलेट्स का है ये कि कोई अपना चिराग तो ठीक से जलाता नहीं, कहता हवा ने बुझा दिया। तो आप एस्पिरेंट्स पे बड़ा फिट बैठता है कि आप तैयारी तो सलीके से करिए, चिराग को सलीके से जला, ज-, ज-, जलाइए, और आपकी गलती से चिराग अगर बुझता है तो आप कहते हो वो हवा का झोंका आया और बुझ गया। देवदास पिक्चर में जैसे वो चिराग लेके पारो चल रही है तो वो हवा के झोंकों से कैसे बचा रही है, आप सीखिए उससे। तो कहने का मतलब यह है कि आप अपनी तैयारी ठीक से नहीं करते क्योंकि आप न्यू कमर्स होते हैं भाई। आपको, आपसे उम्मीद हम नहीं कर सकते कि आपको सब तरीके पता हो। जब हम आपकी एज में थे, तैयारी करते थे, तो हम भी आप ही की तरह क्रूड थे, तो रिफाइंड नहीं थे। ये तो एक्सपीरियंस मिल के रिफाइंड हो गया। लेकिन आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि आप हमसे जुड़ के हमारे अनुभव को और हमारे सिलेक्शन के तरीकों को आत्मसात कर सकते हैं। तो कोई चिराग जलाता नहीं सलीके से का मतलब यह है कि आप अपनी तैयारी खुद ठीक से तो करते नहीं, क्योंकि मार्केट पूरा जो है भरा पड़ा है अर्थ, बाजार अर्थव्यवस्था से, बाजारू हो गया है मार्केट। बाजारू से एक चीज़ ध्यान आया, 1960 में एक निर्णय दिया था कोर्ट ने कि प्रोस्टिट्यूट्स जो है पब्लिक प्लेस पे नहीं जा सकती, और इस वजह से उसका स्वतंत्रता का अधिकार जो घूमने का है वो बाधित नहीं होता है, क्योंकि पब्लिक प्लेस पे जाने से वहाँ जो है अश्लीलता और तमाम तरीके की बीमारियाँ आमंत्रित करती है। तो कहने का मतलब यह है कि आप चिराग तो ठीक से जलाइए, अपनी तैयारी तो सही जगह से शुरू करिए। अब भाई Prisha IAS की यही खासियत है कि हम लोग जो पढ़ा रहे हैं, मैं खुद IAS ऑफिसर हूँ, तो ये सबसे बड़ी फ़ायदा आपको मिल रही है और कुछ नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं इकोनॉमिक्स की क्लास पे।
और एक दूसरा दूसरा चैप्टर है जो सिलेबस से लिया गया है और इसमें थोड़ा बहुत अपनी तरफ से जो है एडिशन डिलीशन किया गया है। डिलीशन तो नहीं है, एडिशन ही है। डिलीट कर देंगे तब तो गड़बड़ हो जाएगा ना, है कि नहीं? तो ऐड ऐड किया है हमने कुछ। तो चैप्टर है आर्थिक सामाजिक विकास, नियोजन, गतिशीलता एवं रोजगार। प्री में क्वेश्चन आया था, मैं देख रहा था। तो आर्थिक सामाजिक विकास का मतलब वही है जो हम पहले पढ़ा चुके हैं, इंक्लूसिव ग्रोथ, सबका साथ सबका विकास, समावेशी विकास, वही है सामाजिक आर्थिक विकास। वो अगर समावेशी विकास की जगह ये लिख देता तो आप जल्दी समझ जाते हैं ना, आपको तो घुमा दिया उसने। ये भी लिख सकता था कि सामाजिक आर्थिक विकास बिना वित्तीय समावेश के कैसे संभव है, या सामाजिक आर्थिक विकास बाजार अर्थव्यवस्था में कैसे स्पष्ट होगी, कैसे रिफ्लेक्ट होगी, कैसे निर्धारित होगी, कैसे लागू होगी, तब तो आप खट से समझ जाते। तो सामाजिक आर्थिक विकास को वहाँ समावेशी, तो उसमें कह रहा है कि इसके लिए नियोजन, प्लानिंग, मोबिलिटी एवं रोजगार, आर्थिक सामाजिक विकास के तीन स्तंभ उसने बताया कि कैसे होगा। पहली प्लानिंग से होगी, दूसरा मोबिलिटी से होगी, या तीसरा रोजगार देके होगी। इसी को आगे पढ़े बढ़, बढ़ते हैं। सामाजिक अंतःक्रिया, ये भी शब्द ध्यान रखिएगा। सामाजिक अंतःक्रिया का मतलब है कि समाज में एक दूसरे के साथ म्यूचुअली ओरिएंटेड होके बातचीत करना। कहते हैं ना, बात करने से बात बनती है। तो बात करने से बात कैसे बनेगी? जब आप अंतःक्रिया में दूसरे पक्ष की बात भी सुनेंगे, समझेंगे और उसको भी उतना ही मौका देंगे कि आपके साथ एक दूसरे को प्लेटफॉर्म या टाइम। आदमी हिंदुस्तान में बड़ा अजीब है, बोलता ज़्यादा है, सुनता कम है, है कि नहीं? घर में भी, परिवार में, बच्चों में, कुलीग में, सब बोलना ज़्यादा चाहते हैं क्योंकि लगता है कि उन्हें बहुत ज्ञान है। तो खैर ज्ञान हो सकता है, लेकिन <laughs> बोलने का कोई अर्थ नहीं है। तो इसीलिए सामाजिक अंतःक्रिया में आपस में जो इंटरेक्शन होगा वो इंटरेक्शन इकोनॉमिक फैक्टर फील्ड में होगा, वो कल्चरल फील्ड में हो सकता है, किसी भी विषय पर हो सकता है। तो आर्थिक की बात हम लोग करते हैं तो आर्थिक सामाजिक अंतःक्रिया मतलब सरकार के साथ आपका अर्थव्यवस्था से रिलेटेड वार्तालाप, बातचीत। तो सामाजिक अंतःक्रिया में नागरिकों के आय, शिक्षा, जीवन प्रत्याशा, रोजगार के अवसरों में वृद्धि आदि का प्रक्रियात्मक विकास सामाजिक आर्थिक विकास कहलाता है। तो सामाजिक आर्थिक विकास के क्या क्या कंपोनेंट हो गए कि भाई नागरिकों की आय बढ़े, उनकी शिक्षा हो, भूख से मुक्ति मिले, रहने के लिए घर हो, इंक्रोचमेंट कर रखा था उसके बावजूद भी उसे रहने का राइट है अगर आपके पास कोई रोड मैप नहीं है तो। तो आप कोर्ट में जब जाएंगे तो पूछेगा कि आपको क्या ज़रूरत है इस ज़मीन की, आप कहिएगा सर हमारी ज़मीन है, अरे क्या करोगे लेके, तो कहेगा दस साल बाद इस पर प्लांट बैठाऊंगा, तो कहेगा नौ साल बाद आना फिर। <laughs> तो लोगों की आय बढ़े, किसानों की आय डबल हो, सरकार का, सरकार की मंशा है। तो आय कैसे डबल होगी? पहला तो खेती कर ही रहा है, दूसरा उसके साथ सरकार कहती है कि पशुपालन करे, और ये मोदी जी का बड़ा पेट नारा है कि किसानों की आय दोगुनी कर दूंगा, कैसे करूंगा वो ये बताते हैं, लेकिन हम जो है एग्जाम के हिसाब से उसे सुनते नहीं हैं। हम लोग हंस देते हैं, सरकार तो फालतू बात करती है, कैसे दुगुनी हो जाएगी। तो सरकार जो है अलग एक मंत्रालय खोला जो दूसरे मंत्रालय से काट के अलग किया, पशुपालन एवं मत्स्य पशुपालन एंड एवं फिशरी, एनिमल हस्बेंड्री एंड एक और शब्द है। तो उसका काम ही यही है कि पशु उस किसानों की आय बढ़ाने के लिए उसको जो है कम दर पे फाइनेंशियल इंक्लूसिव की बात जो हम लोग करते थे, तो आपने देखा होगा हर स्टेट में कामधेनु योजना, डेयरी फार्मिंग, गोवर्धन योजना, जिससे नए अच्छे दुधारू पशु पैदा हो सके, ब्रीड ऐसी डेवलप की जाए। तो सरकार का फोकस आय बढ़ाने के लिए ऑप्शन दे देगा क्या क्या है। तो पहला हो जाएगा खेती को साइंटिफिक ढंग से करना, और खेती करने के लिए जितनी की स्कीम्स है, डेबिट कार्ड, लोन, ऋण डेबिट कार्ड, उसको तमाम तरीके की सब्सिडी खाद में, उसको सिंचाई की सुविधा में सब्सिडी, डीजल पेट्रोल में सब्सिडी, तो खेती करने के जितने स्कीम सरकार चला रही है उसको और पशुपालन दोनों को मिलाने के बाद तब उसकी आय डबल होगी। तो खाली आय हमने लिख के छोड़ दिया है, लेकिन कैसे होगी ये हमने नहीं लिखा है, इसलिए क्योंकि हम आपको क्लास में बताएंगे ना कि कैसे होगी, कितनी चीज़ें लिखेंगे। अगर हम ऐसे लिख देंगे तो फिर आप भी बोर हो जाओगे, कहीं भी पढ़ लोगे। तो लेक्चर सुनना और उस पर ध्यान से सुनना और समझना।
उसी तरीके से शिक्षा है, शिक्षा कैसे होगी? तो सरकार ने सामाजिक आर्थिक विकास के लिए शिक्षा को एक कंपोनेंट माना है और उसके लिए क्या-क्या योजनाएं या क्या-क्या कदम उठाए गए हैं। तो शिक्षा के लिए क्या कदम है? अब आप चले जाइए मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की साइट पे, तो वहाँ जाइएगा तो बहुत सारा भंडार मिलेगा, कहाँ तक पढ़िएगा तो पूरा हजारों पन्ने भरे पड़े होंगे। तो शिक्षा का स्तर सुधारने के लिए सरकार ने क्या कदम उठाया है? ऑनलाइन ऐप, एक दिशा करके ऐप है, इसको लॉन्च किया है। शिक्षा के लिए सात लाख रुपया तक का लोन बिना ब्याज के दे रही है सरकार, है कि नहीं? और तीसरा, तीसरा तकनीकी शिक्षा के क्षेत्र में स्किल इंडिया डेवलपमेंट के माध्यम से आपको तकनीकी प्रशिक्षण दे रही है। और अर्निंग व्हाइल लर्निंग, शिक्षा के साथ साथ कमाई, ये भी एक स्कीम चल रही है। तो जितनी स्कीम्स आपके दिमाग में पढ़ाई में आए और इन घटनाओं में आए तो आप जो है उसको यहाँ डाल सकते हैं कि कैसे शिक्षा के क्षेत्र में काम हो रहा है और इससे जो है प्रक्रियात्मक विकास कैसे होगा। उसके बाद है जीवन प्रत्याशा, लाइफ एक्सपेक्टेंसी। अभी शायद सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सेवन है ना लाइफ एक्सपेक्टेंसी ईयर्स, पहले चौंसठ था। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी कैसे बढ़े उसके लिए शिक्षा के साथ साथ स्वास्थ्य के क्षेत्र में सरकार काम कर रही है और आयुष्मान योजना उसी का अंग है। तो ये क्वेश्चन कितना बढ़िया बना कि समावेशी विकास में नागरिकों के दिस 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 में किस तरीके से, किस तरीके से उसका अनुपालन किया जा सकता है। तो आप ये सब पॉइंट जो जो हम बोल रहे हैं वो डाल दीजिए। डेढ़ सौ का हो तो उतना ही डालिए, ढाई सौ का नंबर, ढाई सौ अंकों का तो थोड़ा और एलाबोरेट कर दीजिए। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। आय कैसे होगी, शिक्षा कैसे होगी, जीवन प्रत्याशा के लिए आयुष्मान योजना के तहत जो है फ्री पाँच लाख तक का इलाज है पर पर्सन गरीबों बीपीएल में, सबको है ना वो तो शायद सबको है, हाँ सॉरी बीपीएल गलत बोल गया, वो तो सबको है। तो सरकार ये सब काम कर रही है जीवन प्रत्याशा के लिए, लाइफ बढ़ाने के लिए। तमाम तरीके की दवाइयाँ जो है सरकार फ्री ऑफ कॉस्ट भी देती है, सरकारी अस्पताल में चले जाइएगा तो। वो बात अलग है कि लूट खसोट के चक्कर में बहुत सारी चीज़ें बिक जाती है पीछे। तीसरा, कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ाने के साथ साथ जो है, जो बीमार ग्रस्त, बीमार लोग हैं, सिक हैं, काम नहीं कर सकते, उनके लिए अलग से जो है स्कीम्स, वृद्धा पेंशन से लेके सब चीज़ें हैं। और एजिंग जो हो रही है देश में, माने बुढ़ापे की तरफ लोग जवानी में बढ़ते जा रहे हैं, उसके लिए कुपोषण जिम्मेदार है, माल न्यूट्रिशन, उसके लिए भी सरकार जो है जेनेरिक दवाइयों के नाम से लॉन्च की है। जो वही दवाई सन फार्मेसी की आपको मिलेगी इंटास की सौ रुपये की, तो जेनरिक दवाई मिलेगी पंद्रह बीस रुपये की। तो सरकार इतना तो कर रही है और एग्जाम में आप लिखते नहीं है ये सब बातें। मोहल्ला क्लिनिक, तो जेनरिक दवाई का पहले कंसेप्ट नहीं था, ये मोदी जी को क्रेडिट जाता, उन्होंने जेनरिक दवाई नाम से निकाला कि भाई उसकी लागत तो बहुत कम है, तुम लोग ब्रांड बना के मोनोपोलिस्टिक मोनोपोलिस्टिक कंपिटिटिव मार्केट है वो बेसिकली, सन ब्रांड का लीजिए या इंटास का लीजिए या किसी और, तो ये है। तो सरकार यहाँ पे भी काम कर रही है, कैसे कर रही है वो हमने बताया। रोजगार के अवसरों में वृद्धि, प्रधानमंत्री रोजगार गारंटी कार्यक्रम, मनरेगा, तमाम तरीके के स्कीम्स जो एम्प्लॉयमेंट के क्षेत्र में सरकार, स्किल इंडिया डेवलपमेंट, फ्री में आपको ट्रेनिंग दे रही है। तो इतना सब तो सरकार कर रही है भाई, और इसी पे क्वेश्चन पूछता है प्री या मेंस में। फिर आप कहेंगे साहब ये तो पढ़ा ही नहीं है, ये तो कैसे होगा, तो बड़ी समस्या है। और प्री का क्वेश्चन हमने देखा कि बिल्कुल ऐसा ही पूछा है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, असंगठित क्षेत्र में, मतलब जो सरकार के अलावा गैर सरकारी असंगठित क्षेत्र में असंगठित मजदूरों के लिए क्या-क्या जो है स्कीम सरकार द्वारा चलाई जाती है या उनके लिए क्या-क्या चीज़ें इस ऑप्शन में सम्मिलित है। तो इवन टेम्परोरी जो काम कर रहा है अस्थाई, उसको भी कार्य के घंटे निर्धारित है जैसे परमानेंट वालों के लिए है, उसको भी छुट्टी सेम मिलती है, holidays, gazetted holiday of the calendar, उसको भी पीएफ की सुविधा है, उसको भी मेडिकल की सुविधा है, उसको भी आने जाने के लिए कहीं जाएगा सरकारी काम से तो सुविधा है, उसको भी छुट्टी मिलती है, कम ज़्यादा हो सकती है संख्या, लेकिन ये सब चीज़ें है ना, उसी पे क्वेश्चन बना हुआ है। तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर इसी में आ गया, चूँकि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में रोजगार के अवसर ज़्यादा है, ऑर्गेनाइज सेक्टर में कम है। सरकारी कर्मचारी बनने वालों की संख्या कम है ना, प्राइवेट में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो इंस्टॉलेशंस बहुत संख्या में ज़्यादा है। तो रोजगार के अवसरों में वृद्धि कैसे कर रही है सरकार, वो मैंने आपको पाँच दो चार पॉइंट बताया।
रोजगार का मतलब खाली सरकारी नौकरी नहीं है, आप इसको फोकस करिएगा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पे, स्वरोजगार। सरकार यहाँ आपको तमाम तरीके की सुविधाएं फाइनेंशियल इंक्लूसिव से लेकर हर चीज़ दे रही है। तो इन सब चीज़ों का विकास सरकार ऐसे कर रही है और इसकी वजह से देश में आर्थिक और सामाजिक संपन्नता बढ़ रही है। और इसका प्रमाण ये है कि आज की डेट में हमारे देश में 22% लोग ही गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं। पहले ये संख्या 35-40 हुआ करती थी जब हम लोग पढ़ते थे 20-25 साल पहले, तो परसेंटेज में ये घटा है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई कि किस तरीके से जो है सामाजिक आर्थिक विकास सरकार कर रही है। दूसरा देखिए, सामाजिक आर्थिक विकास के कारक फैक्टर क्या क्या होते हैं। जीडीपी, भाई कैसे पता चलेगा कि देश में सामाजिक आर्थिक विकास हो रहा है? खाली कहने से तो नहीं पता चल जाएगा ना। तो जीडीपी में ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में, अब जीडीपी क्या है आप पढ़ चुके होंगे हालांकि, लेकिन जीडीपी का मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट तो होता है, लेकिन उसमें तीनों सेक्टर की आमदनी जुड़ी होती है। अब आप तीन सेक्टर क्या है? प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी। प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी, तृतीयक बोलते हैं जिसे। एक चौथा सेक्टर भी आ गया है, वो कहीं कहीं यूज हो रहा है, ध्यान रखिएगा। एक चतुर्थ सेक्टर भी है जिसका नाम है, जिसका नाम है मॉडलिंग, जिसका नाम है मॉडलिंग के साथ साथ ये विज्ञापन, सिनेमा, ऑर्केस्ट्रा, ये भी भयंकर है यूपी बिहार हरियाणा में। ये चौथे सेक्टर में इसको माना गया है, क्योंकि ये जो है नए तरीके का, नए अंदाज में रोजगार पैदा कर रहा है, है कि नहीं? यूट्यूब पे वीडियो देखिए, गांव देहात का दिखाता है एकदम, एक लड़की डांस कर रही है, उसके साथ एक लड़का भी डांस कर रहा है, और प्योर ग्रामीण परिवेश का दिखाता है। वो है भी वहीं का। वो बच्चे अपना चैनल बना के उसको मोनेटाइज करके पैसा कमा रहे हैं। वो है चतुर्थ सेक्टर। सरकार परेशान हो गई कि इसको थर्ड में रखें कि ना रखें, सेवा तो है, तृतीय सेक्टर मतलब सर्विस सेक्टर।
तो सरकार ने इस पर चतुर्थ सेक्टर नाम दे दिया, भाई इनका जो आमदनी है वो चतुर्थ सेक्टर में मान लिया जाएगा, सर्कुलेशन ऑफ मनी। तो पहला है जीडीपी, दूसरा है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। आपके पास अगर विदेशी मुद्रा नहीं हो तो कैसे पेमेंट करिएगा आयात करने वाली वस्तुओं का? तो डॉलर होना चाहिए ना, डॉलर नहीं होगा तो अमेरिका कहेगा कि भाई हम पेमेंट रुपीज़ में तो लेंगे नहीं। तो फॉरेन रिजर्व भी होना चाहिए सरप्लस, वही लिख रहा है foreign foreign exchange reserve, forex करके लिख देता है। What is forex? Basically foreign reserve है। तो जीडीपी हो गया, इसके बाद फॉरेन रिजर्व में सिग्निफिकेंट वृद्धि दिखनी चाहिए। तीसरा, आप फूड ग्रेन प्रोडक्शन होना चाहिए। फूड ग्रेन प्रोडक्शन कितना है आज की डेट में? लगभग 330 मिलियन टन, 330 मिलियन टन है। इस पे मैंने एक क्वेश्चन बनाया था कल शायद, हाँ आप ये कहीं लिख ले, फूड ग्रेन प्रोडक्शन है 316 मिलियन टन, ये लेटेस्ट डाटा है। राइस है 128 मिलियन टन। खूब भात खाइए मज़े में, भात और मछली बिहार बंगाल का भोज्य, बिना उसके शादी ब्याह होता ही नहीं वहाँ, बढ़िया है ना। गेहूं का है 111 मिलियन टन, मक्का है 33 मिलियन टन, और लास्ट जूट है 10 मिलियन टन, जिसको बढ़ा के 40 मिलियन टन लाने की ज़रूरत है, जिससे बोरा बने और अनाज न सड़े। सर्किल देखिए कहाँ से कहाँ घूम रहा है। जूट ग्यारह है, नहीं दस है, मेज थर्टी थ्री है, जूट जो है दस है। सत्यनारायण भगवान की कथा की तरह आप हमें खाली सुनते रहिए, अब मेन मेन पॉइंट नोट करते जाइए, बात खत्म। उसके अलावा एक किताब घर में रख के पढ़ लीजिएगा, थोड़ा बहुत बाकी की ज़रूरत नहीं, ठीक है। तो फूड ग्रेन प्रोडक्शन अच्छा हो रहा है, तीन सौ ग्यारह मिलियन टन बहुत हम लोगों के खाने से भी ज़्यादा सरप्लस है। तभी तो सरकार जो है तीन रुपये किलो, दो रुपये किलो राइस दे रही है, जो बीपीएल से भी नीचे हैं।
यही रेट है ना, तीन रुपये पर के जी। और five K G per month per head, वो जो उसमें जिनका कार्ड बना है, national food security act. National food security act ही नहीं था 2013 से पहले, कांग्रेस ने लाया था, बाद में मोदी जी ने उसे इम्प्लीमेंट किया। तो खैर, उसके अलावा डिफेंस का बजट है, रक्षा पे कितना खर्च आप करने की स्थिति में पता चला कि खाने के लिए पैसे नहीं है तो हथियार कहाँ से खरीदें। तो आपका विकास का पैमाना ये होगा कि आपके घर में खाने के लिए सब कुछ है, शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, और उसके बाद भी दो चार दस दुनाली बंदूक खरीदे हुए हैं, तब न माना जाएगा कि आप संपन्न हैं। पता चला पता चला गाड़ी में तेल डलवाने के पैसे नहीं है, शाम को बैगन लेके आना ही भूल गए, पत्नी डांट रही है अलग। तो भाई आप इस चीज़ को ऐसे कनेक्ट कर लीजिए, आप जीवन में नहीं भूलिएगा। जिस तरीके से आपके घर का अर्थव्यवस्था मैनेज होता है ना, सेम प्रिंसिपल और सेम चीज़ पे भारत सरकार पूरे भारत का प्रबंधन करती है। आपको इसमें एक रत्ती जो है इधर उधर नहीं है। तो अब आप भूलेंगे नहीं कि सामाजिक आर्थिक विकास भारत के क्या है। तो जब भी क्वेश्चन आए सामाजिक आर्थिक विकास भारत के क्या है, कैसे होगा, क्या घटक है, तो आप जो है अपने परिवार को याद कर लीजिए। वो भारत सरकार है, पिताजी प्रधानमंत्री हैं, माताजी गृह मंत्री हैं, बाकी वित्त मंत्री भी कोई बड़ा भाई होगा, कोई शिक्षा मंत्री होगा जो एज में सबसे बड़ा भाई होगा, वो छोटे को पढ़ाएगा, जैसे मेरे बड़े भाई पढ़ा देते थे। तो पूरा कल्चर जो है आप खट से समझ जाइएगा। सेम चीज़ अप्लाई कर दीजिए कि परिवार में पाँच सात आठ लोग हैं तो सबका विकास होना चाहिए ना। अब ये थोड़ा ना कि बूढ़े हो गए तो उनको दवाई नहीं दे रहे, मार दे रहे उसे, पैसा नहीं है खरीदने के लिए। तो इस सेम चीज़ आप याद रखिए कि परिवार में भी ऐसे ही जीडीपी होता है, कितना प्रोडक्शन हुआ अनाज, कितना पैसा कमा के दुबई से ले आया, कितना क्विंटल गेहूं हुआ, है कि नहीं। तो पहला जीडीपी, फॉरेक्स रिजर्व, आपके घर में फॉरेक्स रिजर्व के जगह पे कैश रिजर्व या पैसा रिजर्व हो सकता है। पैसा तो चाहिए बैंक में, दस पाँच लाख, दो लाख, एक लाख तो चाहिए हमेशा ना, कभी कुछ हो जाए। आपको डॉलर नहीं चाहिए, रुपया चाहिए। तो रुपया का रिजर्व कितना है, घर में कितना गेहूं चावल भरा हुआ है, पता चला खाने का अनाज नहीं है। डिफेंस बजट का मतलब ये हुआ कि घर में कुछ हथियार छोटे मोटे होने चाहिए आपकी हैसियत के हिसाब से, कि कभी कहीं दुश्मनी में किसी ने आके आक्रमण कर दिया, अब तो नहीं करते लोग, लेकिन तब भी आप घर में संपन्न है तो एक दो नाली बंदूक जरूर रखते हैं, कट्टा रखते हैं, कुछ नहीं तो डंडा भाला गणास रख लेते हैं। खरीदना पड़ेगा ना, रखना पड़ेगा ना, थोड़ा बहुत तो रखना ही पड़ेगा ना। मान लो सांप को ही मारना है।
सांप को मारना जुर्म है, लेकिन जब आपको लगता है कि आपके जान पे आ गई है तब तो आपको मारना, वो तो व्यक्ति को भी मारना आपके लिए जुर्म नहीं है। ध्यान दीजिए, सांप को मारना अपनी जान बचाने के लिए जुर्म नहीं है, लेकिन बिना फालतू के मारना जुर्म है। उसी तरीके से जैसे कि आपको काउंटर अटैक करना, अगर आप पे कोई हमला करता है तो आप बैठे नहीं ना रहे, अच्छा भैया मार दो, दो मिनट बाद मार देना, तो आपको अपनी जान की रक्षा के बदले में उस पर फायर करना यह आपका अधिकार है, सुप्रीम कोर्ट कहता है। सुप्रीम कोर्ट तो यहाँ तक कहा कि अगर आपका कोई खेत जोत लिया है, घर कब्जा कर लिया है, तो बलपूर्वक खाली कराइए, बशर्ते कि वो बारह साल से कम पीरियड हुआ हो। तो उस पर फिर बहस हुई कि भाई कितना बल प्रयोग करेंगे भाई, पता चला गला दबा दे, क्या करें, मर जाएगा। तब बोला आप उस हद तक जा सकते हैं जिस हद तक आपके जान को खतरा हो। अब लीजिए, मतलब है कि हाथापाई हो रही, गला दबा रहा है तो आप उसको शूट कर दीजिए, आप कुछ नहीं। तो डिफेंस बजट, तो ये सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है, मेरा निर्णय नहीं है। बोला बल प्रयोग करके उनको कुदई को खाली कराइए, और न खाली कराए तो झगड़ा करिए, झगड़ा में बल प्रयोग करिए, फिर बल प्रयोग कितना होगा जिससे आपकी जान को खतरा हो गया हो तो उस समय उसको मार दीजिए। वो ये नहीं कहा कि मार दीजिए, मैंने बोला कि आप उसी अमाउंट ऑफ फोर्स जो है रिएक्ट करिए। अगर वो आपका गला दबा रहा है, आपके पेट जेब में पिस्टल है, निकाल के ठोक दीजिए, देख रहा है कि आप ही को मारे जा रहा है। पुलिस क्या करती है, एनकाउंटर कब दिखाती है? कहती है कि इसने हम पे गोली चलाया तो मैंने बदले में गोली चलाया, एनकाउंटर मुठभेड़ में मर गया, कोई दोष नहीं। एनएचआरसी बीच में कूद जाती है अलग, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, कि नहीं ऐसा नहीं था, आपने इसको पीठ पे गोली मारा, इसके मतलब भाग रहा था। इसीलिए फिल्मों में और हकीकत में ही होता है कि जब बदमाश को खदेड़ती है पुलिस तो जो बदमाश है वो पीठ पलट के ऐसा नहीं देखता कि कहाँ तक वो पहुँचा, उसे मालूम है कि जैसे होऊंगा ठोक देगा। तो होशियार पुलिस वाले जो हैं वो कभी भी पीछे से गोली नहीं चलाते, उसे दौड़ा के पकड़ते हैं और उसके बाद जो भी गैर कानूनी होता है वो करते हैं। तो ये है। उसके बाद व्यवसाय, आपका व्यवसाय फले फूले और आप टैक्स दें, ये नहीं कि कोई दुकान खोले और वो बंद हो गई। तो व्यवसाय आपका जो भी प्रोफेशन है, कारपेंटर है, जो भी प्रोफेशन है, वो आपका व्यवसाय चलता रहे, शिक्षा सबको अच्छे से मिले, आय सबकी हो, संपत्ति सबके पास हो, रहन सहन अच्छा हो। तो यही फैक्टर है जिसके बेसिस पे आप अपने घर की स्थिति, घर की स्थिति को ध्यान में रखिए, वो सब याद आ जाएगा इतना पॉइंट। चाहे वो पूरे विश्व की सामाजिक आर्थिक विकास करना हो चाहे किसी का करना हो, इसलिए क्योंकि व्यक्ति जो होता है ये एक होता है, यूनिट तो यही एक ही है, आप अपने घर में कहीं भी, और उसके साथ तमाम लोग जुड़े होते हैं। तो व्यक्ति कौन हो गया? भारत सरकार या अपने घर में आप। तो आपको अच्छा दिखने के लिए सबका सारे एलिमेंट्स फिट होने चाहिए ना, तभी तो आप मजबूत दिखेंगे, सीधी सी बात है। तो आप इसको अपने घर के परिवेश में, परिप्रेक्ष्य में याद रखिए तो भूलेंगे नहीं। आगे बढ़ते हैं। भारत में सामाजिक आर्थिक असमानता के स्वरूप, ये तो हो गया क्या क्या फैक्टर है जिसके वजह से सामाजिक आर्थिक विकास होता है, क्या क्या भी होना चाहिए। अब नेक्स्ट है कि भारत में ये जो सामाजिक आर्थिक असमानता है ये क्यों है, कैसे है और किस किस फील्ड में है, इसको मज़े से समझिए। उपभोग के आधार पे कंजम्पशन पैटर्न क्या है। पीडीएस के तहत अनाज के जगह पे सरकार ने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम ला करके आपके खाते में पैसा दे रही है। इसके पीछे मंशा ये है कि हमारी जनता माल न्यूट्रेटेड, कुपोषित न रहे। तो कुपोषित नहीं रहे इसके लिए डीबीटी का फायदा है। कैसे फायदा है? जब आपको अनाज के जगह पे पैसा मिला तो आपके पास तमाम विकल्प खुल गए, और देश में बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पे मछली, मुर्गा मुर्गी, बतख, ये सब जो है नॉन अंडा, दूध, दही, ये सब चीज़ें काफ़ी अच्छी मात्रा में उपलब्ध है। लेकिन उसके पास पैसा होता नहीं तो क्या करेगा वो? दाल, दाल भी आप नहीं दिए, सिर्फ चावल दे दिए तो नमक से ही खाएगा ना बेचारा, अगर बहुत गरीब है तो।
तो सरकार ने कहा कि इसको पैसा दे दो, तो दो किलो अनाज के जगह ये डेढ़ किलो अनाज खरीदेगा और आधा किलो में मछली का पैसा लेके मछली खरीद लेगा, और इससे जो है पोषित भोजन, न्यूट्रिएंट्स वैल्यू इसको मिलेगी, और ये जवानी में भी बुढ़ापे की तरह नहीं दिखेगा। कुपोषित की वजह से तो लोग बुढ़ापे में दिखने लगते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, आंखें बैठ जाती है, शरीर काम नहीं करता, पचास साल किए जाते हैं। तो ये बहुत अच्छा डीबीटी का कंसेप्ट है। और ये सब चीज़ें क्षेत्रीय आधार पर देखिए तो बहुत सस्ते दरों पर उपलब्ध है। क्रैब्स है, समुद्री तमाम तरीके के जो उत्पाद हैं, घोंघा, मछली, डिफरेंट टाइप के जो है क्रैब्स, केकड़ा, और कुछ नहीं तो कटिया डाल के गोवा में जाके देखिए सब बैठे रहते हैं, तीन चार घंटे में दो तीन किलो मछली फंसा लेते हैं कटिया से, और रास्ते में आते समय दस रुपये का मसाला वसाला खरीद लेता है। तो पैसा जो डीबीटी के तहत ट्रांसफ़र हो रहा है वो बहुत अच्छा है। उससे कुपोषित, कुपोषण के जो लोग शिकार हो रहे थे या हैं वो उसमें कमी आएगी। तो उपभोग, तो खाली चावल से नमक या नमक रोटी नहीं ना खाइएगा, उससे तो खाने से जिंदा रहिएगा लेकिन कुपोषित हो जाइएगा। तो उपभोग का स्वरूप दिखाई पड़ता है। एक आदमी बर्गर किंग और केएफसी खा रहा है, दूसरा आदमी वहाँ पे चाउमीन के पैसे नहीं है। तो उपभोग के आधार पे असमानता है, कंजम्पशन पैटर्न के आधार पे असमानता है। दूसरा आय के आधार पे असमानता है, आप देखते ही हैं, इसमें बताने की ज़रूरत नहीं है। धन के आधार पे असमानता है, अपॉर्चुनिटी के आधार पे भी असमानता है। अब आपका समता का सिद्धांत फंडामेंटल राइट आ गया आर्टिकल चौदह, सबको समान जो है सुविधाएं मिलनी चाहिए, लेकिन वो कहता है ना कि समान लोगों के साथ समान और असमान लोगों के साथ असमान, ये है उसका मतलब। तो आपकी तुलना, हमारी तुलना किसी कॉरपोरेट घराने के मुखिया से नहीं हो सकती, क्योंकि वो अलग है, हम अलग है, दोनों असमान हैं। तो अवसरों की जो वो है स्वरूप, वो भी कई आधार पे बटा हुआ है और वो कुछ भी गलत नहीं है। और अगला है जाति, ये सबसे बड़ा हिंड्रेंस है। कैसे? ये इंडियन सोसाइटी जो जीएस फर्स्ट में है, हिस्ट्री, इंडियन सोसाइटी और ज्योग्राफी, और प्री में थोड़ा बहुत, लेकिन उसमें ये पूरा वन थर्ड रोल प्ले करता है जीएस फर्स्ट में, मेंस में। तो जाति के आधार पे असमानता जो है ये अपने देश में भयंकर है। कैसे भयंकर है? क्योंकि अभी भी श्रम विभाजन जो समाज में आपके देश में दिखाई पड़ता है वो मोरलेस गांव देहात में, शहर की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, यहाँ तो वन थर्ड लोग रहते हैं, टू थर्ड तो गांव में ही रहते हैं, तो वहाँ पे श्रम विभाजन जो है जातिगत आधार पे है, मोरलेस आज भी वहीं चला रहा है। तो आप जो है जातिगत आधार पे सामाजिक आर्थिक असमानता को बताइए, क्योंकि आज भी श्रम विभाजन जाति के आधार पे पहला। दूसरा कि जो तथाकथित बहुल स्ट्रॉन्ग कास्ट होती थी उनके पास रिसोर्सेज शुरू से ही, अंग्रेजों के ज़माने से ही तमाम ज़मीनें थी उनके पास, तमाम रिसोर्सेज थे, बाग था, बागान था, वगैरह वगैरह। तो पिछड़ी जातियाँ, दलित जातियों के पास संसाधनों का शुरू से अभाव होने के कारण आज भी देश में लैंड सीलिंग एक्ट और लैंड कंसोलिडेशन एक्ट लागू ठीक से नहीं हो पाया पूरे देश में। तो ये जातिगत आधार पे असमानता दिखाई पड़ती है, जिसमें सवर्ण और गैर सवर्ण के बीच का जो खाई है वो सबसे बड़ा खाई है। तो आप ये इस स्वरूप को बता सकते हैं कि कैसे जाति जो है, क्वेश्चन आ सकता है कि जाति किस तरीके से सामाजिक आर्थिक असमानता के स्वरूप को परिलक्षित करती है। तो आप अगर ये बातें हमारी सुने होंगे तो आप आराम से लिख देंगे। हर स्टेट में मोरलेस दो दो जो है डोमिनेंट कास्ट है। बिहार में जैसे यादव कुर्मी डोमिनेंट है, यूपी में राजपूत बनाम गैर राज राजपूत, बन्या पाटीदार गुजरात में, वोकालिंगम लिंगायत कर्नाटक में, नंबूदरी गैर नंबूदरी तमिलनाडु में। ये डोमिनेंट कास्ट है उस स्टेट की जो इस चीज़ को रिफ्लेक्ट करती है और इस स्वरूप जो है इनइक्वलिटी का वो दिखाई पड़ता है। तो इसमें क्वेश्चन आता है कि भारत में या देश में सामाजिक आर्थिक असमानता के क्या-क्या स्वरूप दिखाई पड़ते हैं और उन स्वरूपों में कौन स्वरूप सबसे चुनौतीपूर्ण है जिस पे आप अपना फोकस, अपना ध्यान केंद्रित करना चाहेंगे, तो वो है जाति। ऐसा आता है, क्वेश्चन आया हुआ है, क्योंकि बाकी चीज़ें तो सबके पास थोड़ा बहुत है, लेकिन गांव में आज भी जातिगत आधार पे बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन है, भेदभाव है, और वो रोजगार में भी दिखता है। वो काम करता है उसके बावजूद उसको फुल वेतन नहीं मिलता है, कैश के जगह वो कहेगा अनाज ले लो, आप ज़्यादा कुछ बोल नहीं पाता हो। तो ये है आपका स्वरूप। आगे चलिए, आगे कह रहा है कि as per world inequality report, ये डाटा याद रखिएगा, वर्ल्ड इनइक्वलिटी रिपोर्ट है।
उसमें कहता है कि टॉप टेन परसेंट जनसंख्या earn fifty seven five fifty seven percent. ये पूरी दुनिया का डाटा है। सात सौ करोड़ हम लोग हैं तो सत्तर करोड़ लोग जो हैं, सत्तर करोड़ लोग जो है सत्तावन परसेंट रिसोर्सेज पे अपना काबिज किए हुए हैं। सोचिए, दुनिया का डाटा है ये। And within top ten percent of the top one percent earns बाईस percent. Within top ten percent, ये जो दस परसेंट है, सपोज आपका सात सौ करोड़ आबादी है तो इसका सत्तर करोड़ जो है, मान लीजिए अर्निंग देश की सौ रुपया है, तो ये सत्तर लोग जो हैं सत्तावन रुपया कंज्यूम कर रहे हैं, और इसका ये सात सौ का एक परसेंट, टेन परसेंट, यानी सत्तर करोड़ लोग एक परसेंट अर्न कर रहे हैं। कुछ गलत है लग रहा है। Within top ten percent the हाँ within top ten percent the top one percent यानी सात सात करोड़, सात, हाँ सात करोड़, ठीक है, सात करोड़ जो है बाईस परसेंट यानी बाईस रुपया अकेले खा जा रहे हैं। मतलब कि देश दुनिया के एक परसेंट लोग वन परसेंट यानी सात करोड़ दुनिया के बाईस रुपये को खा जाते हैं। ये है असमानता। और बाकी जो बचे इसमें अठहत्तर रुपया, इस अठहत्तर रुपया में छः सौ तिरानवे करोड़ खाएंगे। असमानता का लेवल देखिए, समझ रहे हैं, सीधा सीधा समझिए। तो ये चीज़ समझ लीजिएगा, ये आपको हर जगह काम आएगा, प्री में, मेंस में, इंटरव्यू में, कि ये पूछेगा कि दुनिया में असमानता का क्या स्वरूप है और उसके कैसे जो है उसे हम बदल सकते हैं, परिवर्तित कर सकते हैं। तो दुनिया में सात सौ करोड़ लोग हैं जो सौ रुपये आमदनी है दुनिया की, तो वो जो है सत्तावन रुपये खाते हैं। और उसके बाद कह रहा है कि इसका top ten percent the within top ten percent यानी इसके यानी इसके का एक परसेंट यानी सात करोड़, यही हुआ ना, ये सात करोड़ जो है बाईस रुपया खर्च करते हैं। तो आप सोचिए कि जो बच, बाकी बचे आठ सौ तिरानवे करोड़, वो जो है अठहत्तर रुपया में गुजारा करते हैं।
इनइक्वलिटी कितना ज़बरदस्त है। उसके बाद कह रहा है कि एक A S, A S E R की रिपोर्ट है 2021 का, वो कह रहा है कि एजुकेशन गैप जो है और बढ़ता जा रहा है due to online education. Online में फीस लगती है, उसको डाटा चलाना पड़ेगा, तो हर आदमी के पास इंटरनेट नहीं है ना देश में, हर आदमी के पास मोबाइल नहीं है अभी भी, तो जो गैप बचा हुआ है पीछे 20-30 करोड़ का, उनकी शिक्षा का क्या होगा, समझ रहे हैं? या जो लोग 5 से 7 करोड़ की आबादी वाले हैं, अत्यंत दुर्बल, अत्यंत कमज़ोर, जिनको 2 शाम की रोटी नहीं मिलती, एक ही टाइम खाना खाते हैं, भुखमरी की हंगर इंडेक्स पाएंगे आगे तो आप समझिएगा कि दुनिया में अभी भी भूख से लोग जो है मुक्ति नहीं पाए हैं। इसी देश में 5 से 7 करोड़ जनता ऐसी है, उन्हीं को जो है फ्री में राशन और 2 रुपये 1 रुपये किलो पे चावल की बात हो रही है। तेलंगाना ने कहा कि ठीक है आप 3 रुपया की दर पे हमको देंगे, हम 2 रुपये और सब्सिडी करके 1 रुपया पे भेज दे देंगे। तो आप सोचिए, ये चीज़ें मैं आपको इसलिए झकझोर रहा हूँ कि आप चूँकि फील करिए, जब आप फील करेंगे ना तो आपके उद्गार जो है एग्जाम में अपने आप निकलने लगेगा। जैसे कि किसी लड़की को प्रेम पत्र आप लिखते थे, वो जब आप उस भाव में आइएगा, प्रेम के भाव में, वही कह दिया जाए माता जी के ऊपर एक लव लेटर लिख दें तो आपके पसीने छूट जाएंगे, क्या लिखें, कहाँ से शुरू करें, है कि नहीं। गर्लफ्रेंड के लिए लिखना हो तो आदमी का पेन एकदम धड़ाधड़ अंग्रेजी में शुरू हो जाएगा। तमाम कथात्मक, कलात्मक, आर्टिस्टिक लैंग्वेज, आर्टिस्टिक टर्मिनोलॉजी और अभिव्यक्ति की क्षमता सब बढ़ जाएगी। इसलिए मैं आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ कि पुराने समय में जो चीज़ें थी लिखने पढ़ने की, उसको ज़रूर रिपीट करिए। आप प्रेम पत्र ज़रूर लिखिए, उससे क्या होगा कि आपकी अभिव्यक्ति की क्षमता, लिखने की क्षमता, शब्दों का चयन, वोकैबुलरी सब बढ़ जाएगा। लेकिन आज की डेट में हम लोग लिखना तो बंद ही कर दिए हैं, शॉर्ट में लिखते हैं व्हाट्सएप पे, तो इसलिए लिखने की कला जो है आप विकसित करिए। 8 मिनट में डेढ़ सौ प्रश्न, डेढ़ सौ शब्दों का प्रश्न हल करना है तो स्पीड होनी चाहिए ठीक ठाक, अगर नहीं है तो प्रैक्टिस करिएगा। कैसे करिएगा वो तरीका मैंने बताया। तो इस देश में आज भी 5 से 7 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनको दोनों वक्त की रोटी नहीं मिलती है, बेचारे एक ही वक्त की रोटी खाते हैं, ये सर्वे कहता है लेटेस्ट। तो जब आप उनको फील करेंगे ना कि काश अच्छा हुआ, थैंक्स गॉड कि हम उस कैटेगरी में नहीं हैं, तो जब आप फील करिएगा, अनुभूति, सिंपैथी, इम्पैथी जो कहते हैं ना, इम्पैथी तो आप सिंपैथेटिक होने के बजाय इम्पैथेटिक फील करिए कि आप होते तो कितना तकलीफ होता आपको, सोचिए। तब आपका एक्सप्रेशन जो है सब उस विषय, उस क्वेश्चन के प्रति बढ़ जाएगा। ये मैं तरीका बता रहा हूँ। दूसरे के दुख दर्द को देख के इम्पैथेटिक फील करिए, सिंपैथेटिक फील करिए, उससे आपकी जो है एक्सप्रेशन बढ़ेगी, बनेगी, आपका इमोशनल एंगल मजबूत होगा, आप चीज़ों को समझेंगे, उसके दर्द को महसूस करेंगे। और ये सारी चीज़ करने के बाद जब आप एग्ज़ाम में बैठेंगे तो आपका प्रदर्शन अपने आप अच्छा आने लगेगा। इसी क्वेश्चन को अगर मेंस में पूछा जाएगा तो आप दर्दनाक और उस तरीके से लिखेंगे तो वो एग्जामिनर को क्या समझ में आएगा कि आप बहुत ही संवेदनशील हैं, संवेदनहीन नहीं हैं। और समझिए सरकार क्या चाहती है कि आप जनता की सेवा करने के लिए उतरे हैं, बोलते भी बड़े धाकड़ से हैं सिलेक्शन के बाद, सिलेक्शन से पहले, और महसूस करते नहीं हैं उसके दर्द को, तो कैसे कर पाइएगा? नहीं कर पाइएगा। तो आपको अभी एग्ज़ाम पास करना है, उसके बाद भले जो आपको निर्दयी बनना बनते रहिए, लेकिन एग्ज़ाम देने के दिन तक आप इन सब चीज़ों को अपने को उस परिवेश में डाल करके देखिए। रेफरेंस ग्रुप बिहेवियर Sociology में एक पढ़ते थे, संदर्भ समूह व्यवहार, मतलब वो जो लोग हैं उनके ग्रुप में अपने आप को डाल के फील करिए, खाली खाली दो मिनट चार मिनट सोचिए, उससे आपका चिंतन बढ़ेगा, आपका एक्सप्रेशन बढ़ेगा, आपकी वोकैबुलरी बढ़ेगी, आपकी आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन बढ़ेगा, आपकी मौलिकता बढ़ेगी, जो हम बार बार चिल्लाते रहते हैं, और आप अच्छा गेन करेंगे। दस में सात आठ नंबर ले आएंगे, पंद्रह में दस नंबर देगा आप, यार बंदे में दम है। और यही चीज़ें तो आपको दूसरे से अलग करती है, अदरवाइज आप में और उसमें फ़र्क क्या है। यही चीज़ें आपको जो है, अब लफड़ा ये है ना कि ये सब चीज़ें कोई बताएगा नहीं आपको, मेरा दावा है, क्योंकि उसको पता नहीं है, और पता भी है तो वो सोचता है यार क्या फालतू बात कर रहे हैं। बाकी चीज़ों पे फालतू बातें बहुत करेगा, लेकिन इस विषय पे फालतू बात कोई नहीं करेगा कि कैसे जो है लिखना चाहिए, कैसे फील करो। जब फील करोगे तो एक्सप्रेशन अपने आप आने लगेगा। तो कल से प्रेम पत्र लिखना शुरू करिए और लिखने के बाद फाड़ के डस्टबिन में फेंक दीजिए।
चलिए, तो ये देखिए असमानता का स्वरूप, ये डाटा याद रखिएगा कि 700 करोड़ दुनिया की आबादी में सत्तावन परसेंट कंजम्पशन है, जबकि आठ सौ तिरानवे करोड़ यानी 99% लोग जो है मात्र अठहत्तर परसेंट, अठहत्तर रुपये में गुजारा कर रहे हैं। इसको कैसे ठीक की जाए, ये आपकी ड्यूटी है, क्योंकि आप सिविल सर्वेंट बनने जा रहे हैं और आपको इसको ठीक करने की जिम्मेदारी मिलनी है। तो जिम्मेदारी निभाएंगे कि नहीं निभाएंगे, ये आपको क्वेश्चन के आंसर लिखने और इंटरव्यू के आंसर बताने से सिद्ध होगा। ठीक है, आगे बढ़िए। तो इंटरनेट वाला जो गैप बढ़ा है इस पे आप हाईलाइट करिएगा। ये ऑनलाइन और इंटरनेट के ज़माना, कोरोना का इफेक्ट, ये सबसे बड़ा धांसू पॉइंट है जो इसको कहीं भी आप यूज कर सकते हैं, ऐसे में, मेंस में, इंटरव्यू में, कहीं भी। हिसाब ये तो और गैप बढ़ा दिया इसने। ए एस ई आर की रिपोर्ट है, इसका फुल फॉर्म ध्यान नहीं आ रहा है कौन सा है, उस पर टाइप करो ए एस ई आर आ जाएगा। तो ये डाटा याद रखिए, वर्ल्ड इनइक्वलिटी रिपोर्ट ये याद रखिए, एकदम रट लीजिए इसको और इसको जहाँ जरूरत पड़े चेप दीजिए। क्या दिखा रहा है? एनुअल, हाँ किसका है ये? दिस इज एन एनुअल, हाँ दिस है किसका ये? अच्छा इंडिया का है क्या ये? हाँ इंडिया का ही है। Annual status of educational report, ये किया किसने है, इसको कराया कौन है? एक मिनट एक मिनट, हु पब्लिश ऐसी ऊपर वाला, इसको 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 क्लिक करो। एनुअल स्टेटस प्रथम, प्रथम पे क्लिक करो, नहीं होगा, उसके ऊपर वाले पे करो। चलिए, ये इंडिया का रेफरेंस में है, ये तो सिद्ध हो गया। A S E R annual status of education report किसने किया है ये ज़रा देख लीजिएगा आप। अच्छा ये तो लिखा तो है, is binary published by the N G O हो, ये देखिए ये कोई एनजीओ है प्रथम नाम से, लीजिए ये आ गया क्वेश्चन एक और बड़ा भयंकर। ये प्रथम नाम का कोई एनजीओ है, ये पूछता है प्री में आ सकता है ये कि व्हाट इज प्रथम, क्योंकि इसने बहुत बड़ा काम किया ना इसने, कि पूरा जो है आपका एजुकेशन रिपोर्ट पे एनुअल स्टेटस 2005 से ये प्रथम नाम का एनजीओ काम कर रहा है। इसको आप याद रखिएगा और इसको कहीं भी चिपका दीजिएगा, जहाँ पे भी जीएस फर्स्ट में भी चिपक जाएगा इंडियन सोसाइटी में, और जीएस थ्री में भी चले चला जाएगा आपको इकोनॉमिक्स वगैरह में, और जीएस टू का जो पेपर होता है पॉलिटी वॉलिटी, उसमें भी कई जगह जो राइट टू एजुकेशन है, देखिए घुस गया वहाँ। <laughs> कहीं भी। अब अब देखो ये कैसे क्वेश्चन पॉलिटी में बन गया कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए अनिवार्य और मुफ्त शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार बना दिया गया, जिसमें उसके गार्जियन की मौलिक कर्तव्य बताई गई कि आप उसको स्कूल भेजेंगे। ये सेंटेंस है, ये क्वेश्चन माने ये इन्वर्टेड कोमा सेंटेंस है। फिर आगे पूछेगा कि ए एस ई आर के रिपोर्ट से ऑनलाइन के कारण एजुकेशन गैप और चौड़ा हो गया और ज़्यादा गैप लेके आ गया। अब आप ये नई चुनौतियों का सामना कैसे करेंगे, अब मौलिक अधिकार कैसे एस्टेब्लिश होगा बताइए। तो हमारे जैसे लोग होंगे जो नौ सौ निन्यानवे रुपये में पढ़ाएंगे, I S P C S की तैयारी कराएंगे, तो आप ये जवाब में लिखिए कि ऐसे ऐसे भी एन जी ओ मार्केट में आ रही है जो नो प्रॉफिट नो लॉस पे ऑनलाइन टीचिंग कर रही हैं और नो प्रॉफिट नो लॉस पे बच्चे को भी शिक्षा मिल रही है। लेकिन इसमें दिक्कत ये आएगी आपको लिखने में, क्योंकि जिस जिस खाई की हम बात कर रहे थे कि बाईस परसेंट लोग अभी भी वो हैं, अनपढ़ हैं, उस खाई को भरने के लिए तो पहले उसके पास वो होना चाहिए, मोबाइल होना चाहिए, इंटरनेट होना चाहिए, तो वो भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। देखिए कहाँ से चीज़ें कहाँ कनेक्ट हो रही है। तो ये सबको मिला के आप sociology, economics, geography, human geography में भी आ, आ जाएगा ये, और पॉलिटी, सबको कंबाइन करिए, इस रिपोर्ट को हर जगह कहीं भी चेप दीजिए। उसके बाद बेरोजगारी की दर बढ़ी है देश में, और वो साढ़े सात से साढ़े एट पॉइंट सिक्स परसेंट हो गया है। अब पचास प्रतिशत नागरिकों के पास चार परसेंट काम है बस। अब कह रहा है कि आगे क्या ज़रूरत है, आगे क्या ज़रूरत है, ये चलते हैं देखते हैं। वे फॉरवर्ड, क्या करें, कैसे करें, क्या करें और कैसे करें। ये डाटा ज़रा लिखते रहिएगा आप लोग, ये आपको रट के ही याद हो सकता है, बाकी तो याद करने की चीज़ नहीं है।
तो एक नॉर्डिक इकोनॉमिक मॉडल है, नाम बड़ा हाई फाई है, लेकिन ये आप भी सजेस्ट कर सकते हैं बिना उसका नाम लिए। और मैं आपको सलाह देना चाहूँगा कि आप ये सब नाम को यूज मत करिए, उनके बताई हुई चीज़ों को यूज कर लीजिए, बिना नाम लिए लिए कहिए कि हम अपने हिसाब से लिखें। सब कुछ तो बहुत बड़ा थिंकर भी वही कहता है जो आप कहते हैं, बस उसका नाम हो जाता है। पुराने ज़माने में नाम लिखने में नंबर मिलते थे, अब नाम लिखने में नंबर घट जाते हैं। इसलिए घट जाते हैं क्योंकि उसे लगता है कि ये तो दूसरे के थॉट प्रोसेस को चुरा के लिख रही है, और ये सैकड़ों साल से ये थिंकर जो है अभी तक तो कुछ करा नहीं पाया, ये भी उसी ट्रैप में फंसा है। ध्यान दीजिए मेरी बात पे। तो जब तक किसी क्वेश्चन में उसका नाम ना दे के पूछा जाए तब तक ज़रूरत नहीं है नाम लिखने की। नाम लिखना मतलब अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारने के बराबर है। तो ये मॉडल क्या कहता है, ये आपका मॉडल भी हो सकता है, सेम ही होगा, उसमें ऐसा कुछ नहीं है। यह कहता है कि प्रभावी कल्याणकारी सुरक्षा सभी को, ठीक है, कि कौन सी नई चीज़ कह दिया इन्होंने, सबको मालूम है कि कल्याणकारी वेलफेयर स्कीम से सिक्योरिटी मिले सबको, भ्रष्टाचार मुक्त समाज हो और मौलिक अधिकार का संरक्षण हो और धनी लोगों पे उच्च कराधान हो। अब बताइए नॉर्डिक मॉर्डिक गया बेकार, वो तो एल बी कुमार भी वही बात लिखेंगे, तो नॉर्डिक का नाम लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, फालतू चीज़ है। तो ये एक तरीका है। अब देखिए एक एक चीज़ों को हम अगर इसको बताएंगे, इसलिए बताएंगे क्योंकि आपको समझ में आ जाए कि कल्याणकारी सुरक्षा सभी को कैसे मिलेगी। फिर वही चीज़ आ गया, इंक्लूसिव ग्रोथ। ये तो इकोनॉमिक्स का सोसाइटी में सब जगह ये घुसेगा हर हर बार, तो इसको तो रट ही लीजिएगा, जहाँ जहाँ जरूरत है समावेशी विकास चेप दीजिएगा, वो भी खुश हो जाएगा कि भाई पढ़ा लिखा लग रहा है और ये जानता है इस शब्द को। तो कल्याणकारी सुरक्षा कैसे मिलेगी? Inclusive growth plus financial inclusion. Clear है? पहले पढ़ा चुका हूँ, बस आपको कनेक्ट करना बता रहा हूँ कि वो चीज़ यहाँ कनेक्ट कर दीजिए। उसके बाद कह रहा है कि भ्रष्टाचार मुक्त समाज, सबको मालूम है कैसे होगा, digital transparency, technology, digital world, ये सब चीज़ें हैं उसमें। ये भी हम बता चुके हैं कि कैसे भ्रष्टाचार पे लगाम लग सकती है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र और सब्सिडी को बैंक में देना, ये सबसे बड़ा। डीबीटी तो रट लीजिए, आगे आएगा, हम पढ़ाएंगे। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र हर जगह चेप दीजिए कि भ्रष्टाचार को मिटाने में डीबीटी बहुत सराहनीय है। एग्जामिनर भी बहुत खुश होगा क्योंकि मोदी जी लाए थे ये।
और आंसर लिखने में इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, 2024 के बाद अगर आप 25 में देंगे तो सरकार जिसकी होगी उसी के हिसाब को ध्यान में रखिएगा। तो ये आपको पता है कैसे भ्रष्टाचार मुक्त होगा, वो सब कहानी कहानी है, उसमें मेन कहानी है DBT, direct benefit transfer, online transparency कैसे होगी, ऑनलाइन कर दीजिए हर काम को, ऑनलाइन जाओ भैया। अब सारे दफ्तरों में जो है कुत्ते बिल्ली दिखाई पड़ते हैं, पब्लिक नहीं दिखाई पड़ती है। अब इनकम टैक्स ऑफिस में जाके देखिए, आपको लगेगा यार हड़ताल है क्या आज यहाँ, कोई दिखता ही नहीं है, सब ऑनलाइन, जवाब देना ऑनलाइन। मोदी जी ने कितना बढ़िया काम किया डिजिटल इंडिया, कोई कंप्लेंट आया उसका जवाब ऑनलाइन, फिजिकल जाना ही नहीं है ना, वो बुला भी नहीं सकता। तो आप देखिए कितना मज़ा है। तो ये भ्रष्टाचार मुक्त समाज के लिए ये सब जो तरीके हमने बताया वो है। और कृपा करके एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, मैंने जितने टीचरों को पढ़ाते हुए देखा वो इस चीज़ को छोड़ देता है। भ्रष्टाचार डज नॉट मीन कि it is being only carried out by government servant. दुनिया 99% यही जानती है कि अरे सरकारी अधिकारी कर्मचारी चोर होते हैं, बड़े भ्रष्ट होते हैं, पैसा कमाते हैं, घूस लेते हैं, रिश्वत लेते हैं, वगैरह वगैरह, मिसयूज करते हैं, तंग करते हैं। पहले था, अब ज़माना गया यार। आप 20 साल पहले की दुनिया में तो हैं तो आप ठीक हैं। आरटीआई आ गया, राइट टू इन्फॉर्मेशन, भ्रष्टाचार ख़त्म करने में, डिजिटल इंडिया आ गया, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र आ गया, आधार कार्ड से लिंक हो गया, डीजी लॉकर हो गया। पुलिस वाला कहेगा नहीं कि लाइसेंस दिखाओ, डीजी लॉकर में खोला मोबाइल का, लो देख लो। तो कहने का मतलब ये है कि ये भ्रष्टाचार जो है सिर्फ सरकारी कर्मचारी अधिकारी के द्वारा नहीं होता है, गवर्नमेंट सर्वेंट के अलावा कहाँ होता है? प्राइवेट। प्राइवेट में अदानी और अंबानी मत समझिएगा, वो वो भी हैं, लेकिन एक आम दुकानदार, ये शायद पहले हम बता चुके हैं, तो उस चीज़ को भी उसमें इक्वली डालिए कि भ्रष्टाचार कैसे हटेगा। कल मैं मिठाई की दुकान से मिठाई खरीदा और लास्ट में हमने कहा कि अच्छा ये ऐसा करो, ये आधा किलो जलेबी भी दे दो, तो उसने पैसे में फट से जोड़ा दे दिया, बिल में जीएसटी था ही नहीं जलेबी। तो हम भी तो जिम्मेदार हैं ये कहने के लिए कि भाई इसका जीएसटी ले तो लिए, बिल में तो है नहीं। अब पाँच परसेंट मिठाई पे जीएसटी है, सौ रुपये की मिठाई पाँच रुपये सरकार का खा गया खुद।
भ्रष्टाचार हुआ ना। सरकारी धन का गबन करना, इम्बेजलमेंट करना कई तरीके से हो सकता है। इन्वेंट्री में कम दिखाना, सेल में कम दिखाना, बिना टैक्स का सामान ले लेना वगैरह वगैरह है। तो आपको पता है। उसके बाद कहता है कि मौलिक अधिकारों का संरक्षण, वो सब हम पढ़ा चुके हैं, आपको पता है। एवं धनी लोगों पर उच्च कराधान, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसको समझ लीजिएगा। धनी लोगों पे उच्च कराधान का मतलब ये है कि जिन लोगों की आय या जिनके पास ज़्यादा संपत्ति है उस पर टैक्स लगाना। पहले 2015-16 तक जेटली जी ने संपत्ति कर को हटा दिया था, ये पता नहीं 16-17 की बात है या 17-18 की बात है। पहले संपत्ति पे कर लगता था जिसका घर 1 करोड़ से ज़्यादा मूल्य का था या जिसके पास 3 घर हो 200 मीटर से ज़्यादा का, उसकी ऊपर 5% संपत्ति कर लगता था। तो सरकार ने क्यों हटाया समझिए। आपको एक टर्म बताए थे रेवेन्यू डेफिसिट, पहले बता चुके हैं। तो ये हो सकता है कि सर क्वेश्चन बन जाए कि संपत्ति कर, वेल्थ टैक्स को हटाने के पीछे सरकार का क्या औचित्य था या सरकार की क्या मंशा थी। तो मंशा ये थी, उसे कोई श्रद्धा नहीं था कि हम पैसा मिल रहा है उसे बंद कर दें, लेकिन आपको 100 रुपये कलेक्ट करने के लिए उस पर इतना मशीनरी या स्टाफ खर्चा आता था, वो 100 से ऊपर चला जाता। तो आप बताइए, सरकार मूर्ख है कि 100 रुपया कलेक्शन हो रहा है और 150 रुपया स्टाफ खर्चा, एस्टेब्लिशमेंट खर्चा, तो सरकार ऐसे बंद करो यार। ऐसा टैक्स लगाने का क्या फ़ायदा जिसको कलेक्शन में हमें वित्तीय घाटा हो रहा। ठीक है, सरकार ने सोचा कि भाई 100 रुपया कलेक्ट करेंगे, चलो ठीक है 90 रुपया हमारा खर्चा, 10 बचेगा। पता चला 100 का टारगेट कहाँ चला गया, 70, ये खर्चा तो सेम ही रहा। तो इसीलिए सरकार ने रेवेन्यू डेफिसिट, उसके कलेक्शन और उस पर एक्सपेंडिचर, बढ़ते हुए एक्सपेंडिचर को देख करके उसने इस संपत्ति कर को हटा दिया। और आगे चलिए, प्लस प्लस क्या किया उसने, कहा कि जिनकी इनकम मोर देन 1 करोड़ है।
उनसे इनकम टैक्स वो लोग देंगे, तो उसी इनकम टैक्स में दो परसेंट सरचार्ज लगा दिया। तो सरकार मूर्ख तो नहीं है, विद्वान IAS बैठे हुए हैं आप जैसे। उनने कहा कि यार इसको कलेक्शन में खर्चा भी जीरो हो जाएगा, वेरिएबल कॉस्ट जीरो, एक करोड़ से ज़्यादा आमदनी वाले तुम टैक्स देते ही हो थर्टी परसेंट, यार दो परसेंट और दे दो ना, सरचार्ज के नाम से इम्पोज कर दिया at the rate of two percent. तो अब बताइए सरकार का निर्णय तो इम्प्रेसिव हुआ ना, युक्तियुक्त हुआ, बेटर हुआ, सराहनीय हुआ, खर्चा कुछ नहीं, दो परसेंट लाओ। और आपको सुन के ताजुब होगा कि एक करोड़ से ऊपर इनकम टैक्स डिक्लेयर करने वालों की संख्या इस देश में एक करोड़ तीस लाख या एक लाख तीस हज़ार है, नहीं एक लाख इकतीस हज़ार लोग हैं। वही मैं डेढ़ करोड़ बोला तो मुझे झटका लगा कि यार इतना कैसे हो सकता। तो एक करोड़ इकतीस लाख की इनकम एक परसेंट से ज़्यादा है तो दो परसेंट उसने टैक्स लिया तो कितना हो जाएगा, एक करोड़ का दो लाख, तो एक करोड़ थोड़े ना होगा, कई लोगों का पचास करोड़, सौ करोड़, दो सौ करोड़, एवरेज अगर मान लीजिए सौ करोड़ हुआ तो इसका दो परसेंट आ गया, ठीक है, दो करोड़ रुपया सरकार को मिनिमम मिल गया फ्री में। तो इस तरीके से उसने जो है धनी लोगों पर हाई टैक्सेशन को इम्पोज किया, संपत्ति कर पे लगने वाले संपत्ति कर, संपत्ति पे लगने वाले संपत्ति कर को बंद कर दिया और उसके एवज में ये कर दिया। ये रेशनल डिसीजन था। उसके बाद एक टर्म है राजनीतिक सशक्तिकरण, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट। ये बहुत लंबा इसमें भाषण दिया जा सकता है, लेकिन बेसिक चीज़ ये है कि आप आर्थिक साम्राज्यवाद, आर्थिक निर्धारणवाद तय करने, सुनिश्चित करने से पहले आपको उसको पॉलिटिकली एम्पावर करना पड़ेगा, जिससे वो अपनी पावर अथॉरिटी समझे। कैसे समझेगा कि जब आप उसको, किसी महिला को अगर उसने मुखिया बनी है तो उसको सशक्त करिए, न कि मुखिया पति को सशक्त करिए, एम्पावर करिए।
ठीक है ना। कमज़ोर वर्गों को जो वोट डालने के नाम पे जिनको मारा पीटा जाता है और कन्वे कन, कन, कन्विंस कन्विंस करके उनको गलत तरफ झुकाने का जो प्रयास होता है, वो सब हटाइए और पॉलिटिकली उनको एम्पावर करिए। उनको वोट देने का अधिकार है लेकिन नहीं जाते डर के मारे, ऐसे तमाम एरिया है। पॉलिटिकली उनको वोट देने के साथ साथ उम्मीदवार के रूप में खड़ा होने का, लेकिन नहीं जाते। एस सी एस टी में रिजर्वेशन है, वो खुद नहीं खड़ा होते बल्कि किसी डोमिनेंट कास्ट के मुखौटा बन के खड़े होते हैं। तो ये बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन इतनी सी बात आप जान लीजिए कि देश में क्या स्थिति है, राजनीतिक सशक्तिकरण कहाँ कोसों दूर है। आज भी सरपंच के द्वारा दिए गए निर्णय को बहुल जातियाँ, मजबूत जातियाँ नहीं मानती है। भाई क्या के सरपंच है, तो डर जाता है। तो राजनीतिक सशक्तिकरण कैसे होगा ये हमने बताया। जब वो एम्पावर होगा तो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट वो उसके पास अपने आप आने लगेगा। तब वो अपने हक की बात करेगा ना, कहेगा मनरेगा में इतना मिलता था तुम कम क्यों दे रहे हो। तो पॉलिटिकली एम्पावर होगा तो उसकी बात ब्यूरोक्रेसी में डीएम साहब भी सुनेंगे, नहीं तो वो बाहर ही खड़ा रह जाएगा दिन भर, दो दिन से दौड़ता रह जाएगा कलेक्ट्रेट में। ये बहुत बड़ा चैप्टर है, इसको हम ब्रीफ में बता दिए आपको। और संपत्तियों का पुनर्वितरण, वेल्थ टैक्स वहीं लगाने की बात जो इंडिया में कर किया जा रहा है, तो लफड़ा यह है कि वेल्थ टैक्स तो नहीं है लेकिन उससे बेहतर उपाय है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और संपत्तियों का पुनर्वितरण का अभिप्राय ये नहीं है कि अमीरों से पैसे को छीन के गरीबों में बांट दिया जाए, ये भी ऑप्शन रहेगा। तो इसका अभिप्राय ये नहीं होता। संपत्तियों का पुनर्वितरण का अभिप्राय ये होता है कि युक्ति युक्त, ये शब्द बार बार यूज करिएगा, युक्ति युक्त मतलब रेशनल, रेशनल अप्रोच, युक्ति युक्त उपागम hindi में बोलते हैं, रेशनल अप्रोच इंग्लिश में बोलते हैं। युक्ति युक्त उपागमों से संपत्तियों का पुनर्वितरण किया जा सकता है, जैसे हो भी रहा है, जैसे वेल्थ टैक्स ऑलरेडी उसका हमने चर्चा कर दिया। दूसरा, संपत्तियों का पुनर्वितरण कैसे हो रहा है, सीएसआर के थ्रू, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू। तीसरा, डोनेशन के थ्रू, दस हज़ार करोड़ अनिल अंबानी, अनिल अनिल अग्रवाल ने दान कर दिया था, तो डोनेशन ये भी हो रहा है समाज में। तो ये सब तरीके हैं जिससे जो है, तीसरा पीआरपी, परफॉर्मेंस रिलेटेड पे, ये को सूरत में कोई डायमंड व्यापारी है वो मारुति एट हंड्रेड अपने कर्मचारियों को गिफ्ट करता है दिवाली में। तो ये वेल्थ टैक्स के थ्रू, सीएसआर के थ्रू, डोनेशन के थ्रू, पीआरपी के थ्रू। पीआरपी का मतलब परफॉर्मेंस रिलेटेड पे।
टीआरपी नहीं, पीआरपी, टीआरपी, टीआरपी तो रेटिंग है। <laughs> इस, इस फिल्म की टीआरपी इतनी है, इस सीरियल की टीआरपी, इस वीडियो की टीआरपी, कौन सा उसका फुल फॉर्म में ध्यान नहीं आ रहा, उस पर टाइप करोगे तो दिख जाएगा। तो ये है आपका आर्थिक नियोजन। और इस आर्थिक नियोजन पे क्वेश्चन था कि भारत में आर्थिक नियोजन के लिए निम्न तथ्यों पर विचार करें। और पहला तथ्य था कि इरेगुलर, अनियमित टेम्पररी कर्मचारियों को भी कार्य के घंटे और छुट्टियां अलाउड है, पहला स्टेटमेंट था। दूसरा था कि उनको भी पीएफ काटने कटवाने का वो है, सुविधा है। तीसरा था कि उनको भी साल में इतनी छुट्टियां पाने का अधिकार है। चौथा और लास्ट था कि उनको, आइए वेलकम, उनका पेमेंट जो है बैंक के थ्रू दिया जाना है, ना कि कैश के थ्रू। बहुत छोटी छोटी चीज़ है लेकिन हम लोग को मालूम नहीं रहता है, इसलिए वो आंसर आपको देने में तकलीफ़ होती है। तो जब हम लोग पढ़ाते हैं तो हम इस चीज़ का ध्यान रखते हैं कि भाई अगर कोई टेम्प्रोरी कर्मचारी किसी सरकारी महकमे या प्राइवेट महकमे में है तो उसको भी वो सारी सुख सुविधाएं हैं जो रेगुलर को है। कुछ सुविधाएं है लेकिन वो कम है। वो ये नहीं कह सकता कि साहब हमको पीआरपी बीस रुपये मिला, इनको बीस हज़ार मिला, तुम्हें मिला था क्या? हाँ, तो वो सब कुछ है। तो इस टाइप से क्वेश्चंस आए हुए हैं और उसका ऑप्शन आप देखिए तो लगता है कि अरे वाह, इसमें एक, एक स्टेटमेंट और बढ़ सकता था कि उनके सेवा शर्तों का निर्धारण करने के लिए प्रिंसिपल एम्प्लॉयर जिम्मेदार है। प्रिंसिपल एम्प्लॉयर मतलब जो मेन आदमी है, जो मेन ऑर्गेनाइजेशन है, जो मेन बॉडी है, जैसे राजस्थान विकास प्राधिकरण, उसने तमाम ठेकेदारों को हायर किया कि आप हमारे सफाई कराएंगे, उसने मार्केट से कुछ कर्मचारियों को हायर किया। अब उस, उस कर्मचारी का शोषण वो ठेकेदार कर रहा है, तो जिम्मेदार कौन है? कानूनी, कानूनी जिम्मेदारी सरकार ने कहा कि principal employer, P R I N C I P L, principal employer को है। तो प्रिंसिपल एम्प्लॉयर कौन हुआ इस केस में? राजस्थान विकास प्राधिकरण, ठेकेदार नहीं। ठेकेदार से सरकार कहती है कि हम ठेकेदार को नहीं जानते, तो उन टेम्पररी इरेगुलर कर्मचारियों की सेवा शर्तों को सुनिश्चित करवाना जिम्मेदारी प्रिंसिपल एम्प्लॉयर को है, न कि थर्ड पार्टी एजेंसी को है।
तो राइट्स जो है भाग नहीं सकती। ये क्वेश्चन का पांचवा विकल्प है जो उस क्वेश्चन से IAS में आया हुआ है, उससे मैंने रिलेट कर दिया। तो इसको यहीं पे विराम देते हैं, कल इसको आगे बढ़ाएंगे। अब आप देखिए कि हम लोग कितने दूर बढ़े हैं, एक पेज मोटा मोटी एक, एक सवा पेज, और नहीं तो इस एक सवा पेज को पंद्रह मिनट में भी ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन उससे आपको फ़ायदा नहीं होगा, कोई फ़ायदा नहीं। तो इसीलिए एक कथा कहानी की तरह सुनना, समझाना और उसको आत्मसात करना, उतनी देर अगर आप हमारी क्लास में मेंटली उपलब्ध रहते हैं तो कोई माई का लाल आपको जो है प्री हो चाहे मेंस हो फेल नहीं कर सकता। बस खाली हमारी बात, भाषण, स्पीच सुनते रहिए और जो जो पॉइंट मैं बोलता हूँ बीच बीच में वो पॉइंट लिख लीजिए। Thank you, thank you very much. इस उम्मीद के साथ कि Prisha IAS का ऐप आप डाउनलोड करें और हमारे वहाँ पे उपलब्ध फ्री कोर्सेज और पेड कोर्सेज को ज्वाइन करें। ये कोर्स जो हम चला रहे हैं अभी यूट्यूब पे है। मंडे को हमने लास्ट डेट रखा है कि जो पेमेंट आप दे देंगे वो मंडे को ऑनलाइन हम जो है अपने ऐप पे होंगे, न कि यूट्यूब पे होंगे। तो कृपा करके आप लोग जितना जल्दी हो सके ज्वाइन करें। Thank you, thank you very much.